नमस्कार friends, wonders of India YouTube channel में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, भारत भूमि में सदियों से अनेक राजवंश फलीभूत हुए हैं और उन्होंने अपने कारनामों, निर्माणों आदि से जनता के बीच काफ़ी लोकप्रिय रहे हैं। भले ही आज वो इस धरती पर नहीं हैं, लेकिन उनकी निशानियाँ आज भी उनकी वैभवशाली गाथा को गाने के लिए विवश करती हैं। कुछ ऐसा ही एक राजघराना मांडा के नाम से था। प्रयागराज स्थित इविंग क्रिश्चियन कॉलेज में इतिहास के विभागाध्यक्ष रह चुके प्रोफेसर विमल चंद्र शुक्ल बताते हैं कि सत्रहवीं शताब्दी में मांडा रियासत का पूर्वी उत्तर प्रदेश में काफ़ी प्रभाव था तथा यह पूरा इलाका काफ़ी संपन्न था।
ये शारदा कॉन्वेंट में गाड़ी चलावत रहे बहुत दिन तक देखे रहो।
हाँ हम देखे हैं।
हाँ? ध्यान मना।
मांडा रियासत के उद्भव की बात करें तो कन्नौज के गढ़वाल वंशी राजा जयचंद के भाई मानिक चंद ने जब कन्नौज से पलायन किया तो वह कौशाम्बी के कड़े बाद में मानिकपुर आ गए।
हाँ? कौन दसवीं हवा?
मानिक चंद के वंशज गुहन देव मांडा रियासत के पहले राजा बने। मांडा में उसके पहले भरों की रियासत थी। गुहन देव ने भरों को हराकर मांडा रियासत पर कब्जा कर लिया था। भरों की आज भी कुछ निशानियाँ मांडा तथा उसके आसपास के क्षेत्रों में देखने को मिलती है। फ्रेंड्स, जानकारी के लिए बता दें कि गुहन देव जयचंद की अठारहवीं पीढ़ी के वंशज थे और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह मांडा रियासत के चालीसवीं पीढ़ी के वंशज रहे, जो अपने कार्यों के कारण एक राजा होने के साथ साथ काफ़ी प्रसिद्ध राजनेता भी हुए। वर्तमान परिदृश्य में देखा जाए तो स्वतंत्र भारत में भले ही यह राज्य समाप्त हो चुका है और यह उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जनपद का एक छोटा सा कस्बा व ब्लॉक बनकर रह गया हो, पर आज भी यहाँ पर बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इसके वैभवशाली इतिहास को बयां करती हैं। उन्हीं में से एक यह राजघराने की कोठी भी है।
बहुत ही खूबसूरत राजस्थानी स्थापत्य कला से निर्मित लगभग 500 वर्ष पुरानी एवं 17-18 बीघे में तीन मंजिलें बनी इस कोठी में सैकड़ों की संख्या में कक्ष होने के साथ साथ सात आँगन एवं सात कुएँ भी मौजूद हैं। साथ ही इस कोठी के अंदर मौजूद राम जानकी मंदिर के सवा मन सोने का कलश यहाँ की प्राचीन समृद्धि गाथा को प्रदर्शित करने में अपनी महती भूमिका निभाता है। मांडा राजमहल से संबंधित तथा मांडा में मौजूद मलिहा तालाब, जो गहरवार वंश के राजाओं की जल के प्रति प्रेम की गवाही देता है, पचासी बीघे में बना हुआ है। इस तालाब में पूरे वर्ष भर पानी भरा रहता है। वर्तमान में यह तालाब मत्स्य पालन विभाग द्वारा अनुबंधित है। इस तालाब में मछलियों के साथ साथ भारी मात्रा में जलीय पक्षियाँ भी निवास करती हैं। यह तालाब मांडा की एक बहुत बड़ी आबादी को नहाने तथा अन्य क्रियाओं के लिए जल उपलब्ध कराता है। इस तालाब की वजह से मांडा खास के भूगर्भीय जल में काफ़ी वृद्धि देखी जाती है। इसके अलावा मांडा में रानी तालाब, सगरा तालाब जैसे अन्य तालाब भी हैं। इन तालाबों में जल क्रीड़ा करती हुई पक्षियाँ आदि काफ़ी भाती हैं। फ्रेंड्स, मांडा रियासत का हिंदू धर्म एवं आध्यात्म से भी काफ़ी गहरा नाता रहा है। उन्हीं में से एक यह मांडव ऋषि स्थान भी है। मांडवी देवी धाम से लगभग दो किलोमीटर दक्षिण पूर्व की दिशा में जंगल में मौजूद कर्णावती नदी के तट पर स्थित मांडव ऋषि नामक स्थान कभी मांडव ऋषि की तपोस्थली रही है, जहां आज भी उसके भग्नावशेष मौजूद हैं।
दोस्तों, मांडव ऋषि नामक यह प्रसिद्ध स्थान मांडा खास का एक बहुत ही खूबसूरत एवं रमणीक स्थल है। अगर आप शहर की भागती दौड़ती ज़िंदगी से हताश परेशान हैं तो यहाँ आकर आप शांति का अनुभव कर सकते हैं। मांडव ऋषि में कर्णावती नदी का कल कल करता निर्मल जल, वनस्पतियाँ, गुफाएँ, वन्य प्राणी आदि काफ़ी प्रभावित करती हैं। यही कारण है कि यहाँ की खूबसूरती को देखने, निहारने के लिए प्रतिदिन भारी संख्या में लोग आते हैं और कुछ तो यहाँ भोजन आज भी बनाते व खाते हैं। मांडव ऋषि में आपको कई प्रकार की वनौषधियाँ भी दिखाई देंगी, जो विभिन्न रोगों के इलाज में कारगर साबित होती हैं। फ्रेंड्स, मांडव ऋषि से वापस आते हुए अब हम पहुँच चुके हैं मांडा के एक प्रमुख तीर्थ स्थल मांडवी देवी धाम में। मांडवी देवी मांडा राजघराने की प्रमुख इष्ट देवी हैं और आज भी राज परिवार की ओर से उनकी पूजा अर्चना की पूरी व्यवस्था की जाती है। मांडा रियासत की इस पावन धरा में स्थित सिद्धपीठ मांडवी देवी धाम प्राचीन काल से ही लोगों की आस्था और विश्वास का केंद्र रहा है, जहां भक्तों की भारी भीड़ पूजा अर्चना हेतु आती रहती है। हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है कि माता सती के शव के 108 अंग जहां-जहां गिरे थे वे सभी स्थान सिद्धपीठ कहलाए थे और यहाँ पर माता सती के शरीर का स्तन गिरा था। मांडवी देवी धाम में जो मूर्ति है उसका आकार भी स्तन के समान है। मांडवी देवी मंदिर के उत्तराभिमुख शंकर जी और हनुमान जी का मंदिर है। परिसर में ही यज्ञशाला है।
वैसे तो प्रत्येक सोमवार और नवरात्र के अवसर पर धाम में श्रद्धालुओं का जमघट लगा रहता है, लेकिन पौष मास के प्रथम सोमवार को हर साल विशाल मेले का आयोजन किया जाता है, जहां प्रयागराज, मिर्जापुर, सोनभद्र, सीधी, रीवा तक के लोग मेला देखने के लिए आया करते हैं। मांडा में मांडवी देवी के बाद बाबा देवकुंड नाथ धाम मांडा का एक प्रसिद्ध स्थल है। यहाँ पर पोषी तेरस को विशाल मेला लगता है। बाबा देवकुंड धाम मांडा खास से लगभग तीन किलोमीटर दूर दक्षिण दिशा में कुराव की तरफ जाने वाली रोड के किनारे पड़ता है। यहाँ पर एक विशाल पीपल के वृक्ष की जड़ों के नीचे से प्राकृतिक तरीके से पूरे वर्ष भर जलधारा बहती रहती है, जो एक कुंड में एकत्र होता है। इसी कुंड के पास भगवान शिव का एक छोटा सा मंदिर है, इसीलिए इस स्थान को देवकुंड के नाम से जाना जाता है। फ्रेंड्स, मांडा में हिंदुओं के अलावा भारी मात्रा में मुस्लिम लोग भी निवास करते हैं। उनके भी यहाँ पर कई मस्जिदें एवं मज़ारें बनी हुई हैं, जहाँ पर समय-समय पर विशाल मेले का आयोजन किया जाता है। फ्रेंड्स, उपरोक्त के अलावा मांडा में बहुत सी ऐसी प्राचीन धरोहरें आज भी मौजूद हैं जो यहाँ की समृद्ध प्राचीन ऐतिहासिक महत्व को दर्शाती हैं। फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल पर भारत में मौजूद प्राकृतिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक महत्व की तमाम ऐसी जगहों को खोज कर लाता रहता हूँ, जो न सिर्फ देखने में मनमोहक व आश्चर्यजनक लगती हैं, बल्कि हमारी समृद्ध प्राचीन सांस्कृतिक विरासत को भी बयां करती हैं।
फ्रेंड्स, आपसे अनुरोध है कि यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें तथा यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ऑल वाली घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ ताकि इस चैनल की आने वाली हर अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार।